नमस्कार, आइए सुनते हैं मन्नू भंडारी जी की प्रसिद्ध कहानी, तीसरा आदमी। पजामे को मोड़कर उसमें क्लिप लगाते हुए सतीश बोला, तुमने तो सारा कमरा ही अस्त व्यस्त कर रखा है, कहीं बैठने तक की तो जगह नहीं है। तुम ठीक ठाक करो, तब तक मैं ज़रा बाहर घूम आता हूँ। हाथ में झाड़ू लिए लिए ही शकुन ने उसे भरपूर नज़रों से देखा। देख रही हूँ तुम्हें आलोक जी का आना अच्छा नहीं लग रहा है। आवाज़ में हल्की सी तलखी थी, जैसे बाहों पर पड़े बल ने और भी स्पष्ट कर दिया था। मुझे? मैंने तो ऐसा नहीं कहा। और उसने यूं ही स्टैंड के सहारे खड़ी साइकिल के पेडल पर जोर से पैर मारा तो पीछे का पहिया जोर से घन्ना उठा। सब कुछ कहा ही नहीं जाता है, कुछ बातें होती हैं जो शब्दों के बिना भी शब्दों से ज़्यादा स्पष्ट लगती हैं। फिर मैं कोई बच्ची नहीं, तुम्हारी हर बात को खूब समझती हूँ। और वो ज़ोर ज़ोर से झाड़ू मारकर दरी की धूल झाड़ने लगी। एक क्षण को सतीश की समझ में नहीं आया कि वो क्या कहे, क्या करे। बड़ी कातिर सी नज़र से उसने शकुन को देखा और फिर साइकिल ठेलता हुआ सीढ़ियाँ उतरकर सड़क पर आ गया। बाहर आकर एकाएक उसे लगने लगा जैसे आलोक का आना उसे सचमुच ही अच्छा नहीं लग रहा है। दो दिन से मन पे जो खिन्नता छाई हुई है, वो कहीं अच्छा न लगना ही तो है। वो शायद इस भावना को नाम नहीं दे पा रहा था, शकुन ने दे दिया। शकुन के मन में बड़ा उत्साह है, कल से ही लगी हुई है सारा घर ठीक करने में, और कल से उसे बड़ा अफसोस हो रहा है कि क्यों नहीं उसने बड़ा घर लेने की बात मान ली। अब इस एक कमरे को ही बड़ा करने में उसे न जाने कितना फालतू सामान हटाना पड़ा है। अपने घर को बिल्कुल नया रूप, नया जीवन देने पर तुली हुई है जैसे। नया रूप, नया जीवन, कमरे के लिए ये शब्द कितने बेतुके हैं। उसे इन शब्दों का ख्याल ही क्यों आया? उसे खुद लगने लगा कि बहुत भीतर कहीं कुछ हो रहा है जो उसे अब नॉर्मल बनाता जा रहा है। तभी तो उसने कुछ नहीं कहा, फिर भी शकुन भाप गई। उसने देखा वो शुक्ला के घर के सामने आ गया है। चलते समय उसने कुछ भी नहीं सोचा था कि वो कहाँ जाएगा, बस घर में बैठने की जगह नहीं थी सो चल पड़ा था। कुछ देर शुक्ला के यहाँ ही बैठ ले। उसने पैर ज़मीन पर टिका दिए, पर दो मिनट तक वो ये तय ही नहीं कर पाया कि वो शुक्ला के यहाँ जाए या आगे बढ़ जाए। नहीं, उसे कहीं नहीं बैठना। वो इस समय एकांत में बैठकर अपने मन में ही झांकेगा। जो कुछ भी अनुचित, अस्वाभाविक कहीं है उसे जाने समझेगा। शायद इससे उसकी मानसिक स्थिति कुछ सुधरेगी, वरना यदि वो कल भी इसी तरह ऊटपटांग व्यवहार करने लगा तो कितनी भद्दी बात होगी। फिर यही आने वाला व्यक्ति लेखक ठहरा, ज़रूर बड़ी पैनी नज़र होगी उसकी। उसने साइकिल आना सागर की ओर मोड़ दी। बजरंगगढ़ पर चढ़ती भीड़ को देखकर उसे ख्याल आया, आज ज़रूर मंगलवार ही होना चाहिए। होना क्या चाहिए, है ही। तो वो क्या भूलने भी लगा है? क्या होता जा रहा है उसे? सारी बारादरी पार करके वो उसके अंतिम सिरे पर आ गया। साइकिल में उसने ताला डाला और तालाब की ओर मुंह करके बैठ गया। सामने पानी में छोटी छोटी लहरें उठ बिखर रही थीं। एक लहर उठकर आगे बढ़ती, पर किनारे तक आने से पहले ही दूसरी लहर धक्के से उसे बिखेर देती। वो कुछ देर लहरों का ये खेल देखता ही रहा।
कल आलोक जी आ रहे हैं। आलोक जी, जिन्हें वो जानता नहीं, जिन्हें उसने कभी देखा नहीं, वो शकुन के परिचित है और उसी के निमंत्रण पर आ भी रहे हैं। शकुन ने उसे भी पत्र लिखने के लिए कहा था। दो दिन तक वो ये तय भी नहीं कर पाया था कि लिखे या नहीं। फिर शकुन एकाएक बिगड़ पड़ी थी तो उसने उसी समय एक पोस्टकार्ड लिख दिया था और अब वो आ रहे हैं। यूँ देखो तो बड़ी ही साधारण सी बात है, फिर भी उसे लगता था कि कहीं कुछ है अवश्य। आलोक जी बड़े लेखक हैं, शकुन से ही उसने उनके बड़प्पन की बात सुनी है। बड़े आदमी हैं तो व्यस्त भी ज़रूर रहते होंगे, फिर आना स्वीकार कैसे कर लिया? शकुन से भी तो कोई विशेष परिचय नहीं है। चार महीने पहले वो दो दिन के लिए जयपुर गई थी अपने भाई साहब के पास, वहीं शायद मिली थी कुछ समय के लिए। उसके बाद पत्र आते जाते हैं, कभी कभी किताबों के पार्सल भी। शकुन की मेज़ पर आलोक की कई पुस्तकें जम गई हैं, जिन्हें वो हमेशा पढ़ती सराहती रहती है। पर शकुन कुछ ज़्यादा ही उत्साहित है। उत्साह क्या, आवेग में आई हुई है। शायद इसीलिए कि वो उन्हें जानती भी है और कोई बड़ा आदमी आता है तो उत्साह आवेग तो आ ही जाता है। उसे याद आया शकुन को इस घर में तीसरे आदमी की उपस्थिति असह्य हो जाती थी। कमरा एक ही था और जब कोई भी आ जाता तो उसके सोने के लिए अलग जगह नहीं रह जाती और सोते समय शकुन से अलगाव नहीं सहा जाता। जिस साल शकुन बीए की तैयारी कर रही थी, उसने गांव से माँ को बुलवा लिया था। घर माँ संभाल लेंगी, तुम पढ़ने में लगी रहो, वरना ये दूसरी मेहनत तुम्हें मार देगी। कितना काम तुमको करना पड़ता है, सच में तुम्हारे लिए। पर शकुन रोती रही थी। क्यों बेकार की बातें करते हो, तुम मुझसे चौगना काम करवा लो पर रात को तुम्हारी बाहें नहीं छोड़ सकती। वहाँ आते ही मेरी सारी थकान मिट जाती है, अगले दिन के लिए ताजगी आ जाती है। और सतीश ने बड़े ढंग से माँ को वापस गांव भेज दिया था। एक बार उसका एक पुराना मित्र आकर टिक गया था। शकुन शिष्टता की सीमा लांघ कर उसके साथ पेश आई। सतीश को तो इस बार गुस्सा भी आ गया था, पर शकुन की ये दुर्बलता भीतर ही भीतर उसे कहीं पुलकित भी करती रही। मैं बीटी करके नौकरी कर लूँ, तब तुम दो कमरे का मकान ले लेना और जिसे चाहे बुलाना। यूं ही अब तो किसी तीसरे आदमी को बुलाएंगे ही, आखिर कब तक टालेंगे। और वो लजा पड़ी थी। जिस दिन बीटी का रिजल्ट निकला था, वो और शकुन बेहद प्रसन्न थे और उस दिन पहली बार वो किसी तीसरे आदमी को लाने के लिए मनुहार करते रहे थे। तीन साल अपने को जब्त किया, अब और नहीं, अब और नहीं। वो प्रतीक्षा करते और फिर नए सिरे से निराश हो जाते। जुलाई में शकुन को हायर सेकेंडरी स्कूल में नौकरी मिल गई। दो तीन महीने अपने नए काम के बीच वो कुछ भूल ही रही, पर सतीश ने देखा कि धीरे धीरे ये निराशा उसके भीतर ही भीतर कुछ तोड़ती मरोड़ती चल रही है। अरे भाई खाने पर आओ ना, मैं बैठा हूँ। तुम खा लो, मुझे आज खाना नहीं है। क्या बात है, तबीयत तो ठीक है ना? सतीश ने भीतर लेटी शकुन को दुलराते हुए पूछा।
हाँ हाँ ठीक है, मैंने व्रत रखा है। व्रत? सतीश ज़ोर से हंस पड़ा। ये व्रत तुम कब से रखने लगी हो? अब से मंगल को रखा करूँगी। हनुमान जी का व्रत रखना चाहिए। तुम चाहे मजाक उड़ा लो, मैं तो मानती हूँ। सतीश एकाएक खिन्न हो आया था। वो अकेला ही खाने बैठा तो उससे खाया नहीं गया। उस रात उसकी छाती पर सर रखकर शकुन बहुत बहुत रोई थी। मेरा मन नहीं लगता, मुझे बड़ा अकेला अकेला लगता है। सतीश इस बात से दुखी नहीं, शकुन के देखकर ज़रूर दुखी था, पर कुछ भी उसकी समझ में नहीं आता था कि वो क्या करे। और एक दिन शकुन ने कहा, सुनो, आज मैं डॉक्टर के पास गई थी। क्यों? बड़े आश्चर्य से उसने पूछा। इधर कुछ दिनों से मुझे अपनी तबीयत ठीक नहीं लग रही थी, सोचा दिखा दूँ। मुझे तो तुमने अपनी तबीयत के बारे में कुछ नहीं बताया, कुछ अविश्वास से उसने पूछा। शकुन यूँ अकेली डॉक्टर के पास चली जाए, कुछ नई बात थी। बताने जैसा कुछ होता तो बता देती, बस यूं ही ज़रा भारीपन सा लगता था। क्या कहा डॉक्टर ने? डॉक्टर की बात सुनते ही उसका मन जाने कैसा कैसा होने लगा था, पर अब आशा की एक हल्की सी लहर दौड़ गई। क्या शकुन कोई खुशखबरी सुनाने वाली है? कोई खास बात नहीं, बड़ा उदास स्वर था शकुन का। नहीं, खुश होने जैसी कोई बात नहीं है। उसने तुम्हें बुलाया है, शकुन फिर बोली। क्यों? और वो गौर से शकुन को देखने लगा। शकुन भी शायद उसकी नज़रों का सामना करना नहीं चाहती थी। मुंह किताब में ही गड़ाई रही। क्या हर्ज है, एक बार चले तो जाओ। हिम्मत बटोर कर शकुन ने कहा। सतीश को लगा शकुन को यूं अकेले डॉक्टर के पास जाना, उसे भी जाने के लिए कहना, जैसे भीतर ही भीतर कुछ घुनता जा रहा है। उसका मन हुआ कोई तीखी सी बात कहे, पर कही नहीं गई। कहा केवल इतना ही, मुझे क्या हुआ है जो डॉक्टर के पास जाऊंगा, मुझे नहीं जाना है। और वो प्रतीक्षा करने लगा कि शकुन विरोध करे या जिद करे तो फिर वे कुछ सुनाए। शकुन ने कुछ नहीं कहा, कहती क्यों नहीं साफ साफ। सामने लेटी शकुन उसे बड़ी अपरिचित और पराई सी लगी। यही वो शकुन है जिसे उसने अपने प्राणों से ज़्यादा प्यार किया है, जिसे उसकी बाहों का सहारा लिए बिना नींद नहीं आती। वही शकुन उस पर अब संदेह करती है। उसे सारी बात पर कभी गुस्सा आता तो कभी दुख होता, पर भीतर ही भीतर एक हल्का सा भय भी अनजाने ही उसके मन में समाता जा रहा था। और उस दिन के बाद उस घर की छत के नीचे कुछ बिना बोले बिना कहे बहुत कुछ घट गया था। शकुन के भीतर कहीं कुछ मर गया था। जिस रात की प्रतीक्षा में सतीश पहले सारा दिन काटता था, बिना थके फाइलों से जूझता रहता था, उसी रात से अब वो डरने लगा। उसके बाद जब भी वो दो कमरे का घर लेने की बात आती, बड़े बुझे बुझे स्वर में शकुन कहती, क्या करना है बड़े घर का, दो जनों के लिए ये कमरा ही काफ़ी है। हाँ, लकड़ी का पार्टीशन अवश्य लग गया था और बाकायदा सोने और बैठने के लिए दो कमरे बना दिए गए थे। शकुन बहुत कंजूस हो चली थी। जब तब कहती, कौन सी लंबी चौड़ी आमदनी है, इसी में से खर्च करना है, इसी में से बचा के भी रखना है। बुढ़ापे में चार पैसे होंगे तो यही सहारा देंगे, वरना है कौन। और सतीश का मन होता था कि इस बेसिर पैर की बकवास करने के लिए वो शकुन की जीभ खींच ले।
पर भीतर ही भीतर दिन प्रतिदिन बढ़ने वाला वो भय उसे कुछ भी नहीं करने देता। क्या कहे वो? और सबसे बड़ा परिवर्तन हुआ था कि सारा शरीर सतीश की बाहों में छोड़कर भी शकुन कहीं और रहती थी। थोड़ी देर बाद वो उसकी बाहों में से छूटकर करवट लेके सो जाती। मुझे नींद आ रही है। और अपमानित आहत सतीश करवटें लेता रहता और निश्चय करता कि वो शकुन को बिना बताए ही कल डॉक्टर के पास जाएगा और अपने को दिखाएगा। ये झूठा लांछन वो क्यों अपने ऊपर ले? पर सवेरा आता तो पता नहीं उसे क्या होता कि डॉक्टर के यहाँ जाने की उसकी हिम्मत नहीं पड़ती। मन के किसी कोने में छुपा हुआ वो भय फैलता जाता और उसके सारे निश्चय डिग जाते। वो साइकिल मोड़ लेता और सीधे ऑफिस ही पहुंच जाता। संशय और द्वंद्व से ग्रस्त, शकुन के दुख से दुखी और एक अनजान आशंका से त्रस्त सतीश बस एक ही बात महसूस करता कि शकुन उससे दूर होती जा रही है, उसके शरीर से भी और मन से भी। कोई तीसरा प्राणी उनके बीच आ जाता तो वो कितने पास आ जाते। उसके अभाव में, उसकी अनुपस्थिति में दिनों दिन वो दूर दूर ही होते जा रहे हैं। पर कोई तीसरा प्राणी आया नहीं। हाँ, खाना बनाने के लिए एक बुढ़िया मांझी को सतीश ने जिद करके रख लिया। जब तक उस बड़े अभाव की पूर्ति नहीं हो जाती, वो शकुन के लिए सामर्थ्य भर दूसरी सुख सुविधाएं जुटा देना चाहता था। एकाएक घंटों की आवाज़ के बीच बजरंगगढ़ की आरती का स्वर चारों ओर फैल गया। सतीश भी स्वर में स्वर मिलाकर गाने लगा। वो कई बार मंगल को शकुन के साथ बजरंगगढ़ आया है, उसे पूरी आरती याद है। शकुन ने कमरा ठीक कर लिया होगा, अब चलना चाहिए। उसे एकाएक पछतावा होने लगा कि वो यहाँ क्यों आया। उसे भी शकुन के साथ कमरा ठीक करवाना चाहिए था ना। वो भी उतने ही उत्साह से काम करता तो शकुन कितनी प्रसन्न होती। वो क्या कहीं भी कभी भी शकुन को प्रसन्न नहीं रख सकेगा। पर वो क्या करे, उसे आज सचमुच कुछ अच्छा नहीं लग रहा है। आज क्या, उसे पिछले तीन चार महीनों से भी तो कुछ अच्छा नहीं लग रहा। हाँ, शकुन ज़रूर कुछ प्रसन्न रहने लगी है। लगता है जैसे उसने स्थिति को अपनी नियति मान लिया है। पर क्यों? दो वर्ष का समय कोई ऐसी अवधि तो नहीं है कि आदमी यूं हताश हो जाए। उसके पास ऐसे लोगों की एक लंबी लिस्ट है जिनके विवाह के पाँच पाँच सात सात साल बाद बच्चे हुए। पर शकुन तो जैसे कुछ भी सुनने मानने को तैयार ही नहीं है। उसकी ज़िद के लिए क्या किया जाए? ज़िद? क्या सचमुच ये ज़िद बिल्कुल ही आधारहीन है? और यदि है ही तो क्यों नहीं वही उसे प्रमाणित करके उसे इस त्रास से मुक्ति दे देता? पर क्या हुआ है उसे जो डॉक्टर के पास जाए? वो बिल्कुल नॉर्मल आदमी है। ऐसा कुछ भी होता तो क्या उसे पता नहीं लगता? क्या तीन साल तक शकुन को पता नहीं लगता? उसने कभी कुछ महसूस नहीं किया, तो फिर ये शंका उसके मन में आई ही क्यों? पर वो एक बार फिर चला ही क्यों नहीं जाता? नहीं, वो शकुन की इस झूठी और बेतुकी जिद के सामने अपने को यूं अपमानित नहीं होने देगा। पर हर बार ही कहीं बहुत भीतर से एक प्रश्न सा उठता, क्या वो सचमुच शकुन की जिद के कारण ही जिद किए बैठा है और कहीं कुछ नहीं है? किसी आशंका ने तो उसे रोक नहीं रखा है और यही आशंका धीरे धीरे मन में गांठ बनती चल रही थी।
उसका खुद अपने घर से जैसे विश्वास उठने लगा था। उसे स्वयं शकुन का संदेह कभी कभी सच लगने लगता था। एक अपराध भावना मन में घर करने लगी थी। और तब उसने सोचा था कि शकुन को प्रसन्न करने के लिए वो सब कुछ करेगा। किसी भी कीमत पर वो उसे प्रसन्न रखेगा। पर बिना कुछ किए ही वो प्रसन्न रहने लगी तो उसे लगने लगा कि वो कीमत उससे चुकाई नहीं जा रही है, बहुत भारी पड़ रही है। उसने स्वयं आलोक के पत्र पढ़े हैं। उनमें उसे ऐसा कुछ भी नहीं लगा जिससे वो आहत अनुभव करे। पर हमेशा उसे लगता है कि लिखे हुए शब्दों से परे भी कुछ है ज़रूर, वरना इन शब्दों में आखिर ऐसा है ही क्या जो शकुन यूँ प्रसन्न रहती है। घर लौटने के बाद फिर उसके मन में आई। आठ दस आवारा से लोगों को छोड़कर भले आदमियों की भीड़ जा चुकी थी। हवा में ठंडक बढ़ती जा रही थी। सतीश ने खड़े होकर बड़े अलसाव भाव से एक जोर की अंगड़ाई ली। सामने पानी के फैले विस्तार में अभी भी छोटी छोटी लहरें उठ बिखर रही थीं। तीन तरफ पहाड़ियों से घिरा ये तालाब और उठती बिखरती ये लहरें। शादी के बाद अक्सर वो शकुन को लेकर यहाँ आया करता था। शकुन तब इंटर पास थी। वो बैठकर आगे की योजना बनाया करते थे और 110 रुपये में पूरा महीना काटने का बजट भी। उसे याद आया, यहीं शकुन ने उसे अपने पहले प्रेम प्रसंग की बात भी सुनाई थी और बताया था कि कैसे वो केवल उसकी पलकों को ही चूमा करता था। और उस दिन घर लौटते समय वो रास्ते भर यही सोचता रहा था कि अब वो कभी शकुन की पलकें चूमेगा नहीं, वरना उसे अवश्य ही अपने उस प्रेमी की याद आएगी और वो नहीं चाहता। चाहता क्या वो बर्दाश्त नहीं कर सकता कि शकुन उसके सिवा किसी और की बात सोचे। घर आकर उसने पूछा भी था, अब भी तुम्हें कभी अपने उस प्रेमी की याद आती है? शकुन हंसी थी, देखो, औरत यदि किसी से प्रेम करती है तो उसकी बात जबान पर भी नहीं लाती। बात जबान पर आ गई तो समझ लो प्यार मर गया। वो सब तो निरे बचपने की बातें थीं और उसने सतीश के सीने पर सिर रखकर आंखें मूंद ली थीं। एकाएक सतीश को याद आया, आलोक का पत्र आया था। शकुन पत्र पढ़ती जा रही थी और एक प्यारी सी मुस्कान उसके चेहरे पर खिलती जा रही थी। ऐसा क्या लिख भेजा है लेखक जी ने, बड़ी मुस्कुराहट फूट रही है। कुछ नहीं, यूं ही। रात को फिर उसने आलोक का प्रसंग छेड़ा था तो शकुन एक तरह से झल्ला उठी थी। क्या बात है, देखती हूँ आलोक जी से परिचय मेरा है पर वो छाए आप पर रहते हैं। ये उत्तर उससे भीतर तक चीर गया था। तो सतीश को लगा जैसे कोहरे से चारों ओर का वातावरण बहुत बोझिल बोझिल हो चला है। सामने का पानी एकाएक यूं स्थिर हो गया मानो उसमें कोई चेतना ही न रह गई हो। अब यहाँ से चल देना चाहिए। साइकिल पर बैठती ही ठंडी हवा का एहसास तो हुआ, पर लगा वो हल्का या अधिक सहज स्वाभाविक होकर नहीं लौट रहा है। घर को सचमुच नया रूप मिल चुका था। मैं बहुत थक गई हूँ, कहकर शकुन करवट लेकर सो गई। पता नहीं सो गई थी या सोने का बहाना करके पड़ी थी। नहीं, सो ही गई है शायद। उसने शकुन के चेहरे की ओर झुककर जरा गौर से देखा।
थकान के लक्षण दिखाई दे रहे थे। शकुन को यूँ सोता देखकर ढेर सा लाड़ उसके मन में उमड़ आया। भीतर ही भीतर उमड़ती ऐंठती अपराध भावना और ज़्यादा गहरा गई। मन का भय विश्वास का रूप लेकर गहरे उतरने लगा। सचमुच ही उसके भीतर कहीं कुछ है अवश्य। शकुन के साथ अन्याय ही हो रहा है। उसे कोई अधिकार नहीं शकुन पर इस तरह संदेह करने का या आरोप लगाने का। औरत की ये कितनी स्वाभाविक इच्छा होती है कि वो माँ बने। मान लो ये बात प्रमाणित हो जाए कि वो कभी शकुन को माँ नहीं बना सकता है तो? जाने कैसा विचार उसके मन में आया कि वो भीतर तक सिहर गया। फिर वो अपने को जैसे तोलने लगा। क्या वो शकुन की इस इच्छा को पूरी करने में सहायक हो सकता है? क्या वो अपनी इस दुर्बलता के सामने घुटने टेक कर ऐसी तटस्थ उदारता ला सकता है कि वो जैसे भी हो अपनी इच्छा पूरी कर ले? मान लो कभी ऐसा कुछ हो जाए तो क्या वो उस बच्चे को स्वीकार कर सकेगा? नहीं, शायद शकुन की पलकों की तरह वो उस बच्चे को भी कभी नहीं छू सकेगा। जहाँ पर दूसरे की छाप है, उसे स्वीकार करना उसके लिए असंभव है। किसी का बच्चा। उसने झपट कर टेबल लैम्प का स्विच दबा दिया। कमरे में एक क्षण को खूब अंधेरा छा गया। यहाँ तक कि पास लेटी शकुन की आकृति भी अंधेरे में डूब कर रह गई। धीरे धीरे फिर सब चीज़ें अपना रूप लेने लगी। क्षण भर को जो सब कुछ डूब गया था फिर दिखाई देने लगा। स्पष्ट और अधिक स्पष्ट। सतीश को बड़ी तसल्ली मिली। वो अपने कमरे में ही है और अंधेरे में भी सब कुछ देख सकता है, पहचान सकता है। कहीं कुछ नहीं बदला है। वो भी कैसे आधारहीन और निरर्थक बातों को बढ़ा चढ़ाकर व्यर्थ ही भयभीत होता रहता है। बाहें फैलाकर उसने शकुन को अपने पास खींचकर ज़ोर से भींचना चाहा। शकुन ने हल्का सा विरोध किया, छोड़ो, बड़ी गर्मी लग रही है। फरवरी का महीना बीत गया था। सर्दी चाहे ना हो, पर गर्मी का तो नाम भी नहीं था। कंबल ओढ़कर ही सोते थे। उसे जून की वो बात याद आई। एक दिन ऐसे ही भयंकर गर्मी से चिपचिपाते हुए शकुन को उसने अलग कर दिया था तो दूसरे ही दिन अपनी बचत के सारे पैसे सामने रखकर उसने कहा था, आज ही एक टेबल फ़ैन खरीद लाओ, तुम तो जानते हो कि मुझे। और वो बड़ी तिरछी नज़रों से देखकर हंस पड़ी थी। उनके घर में टेबल फ़ैन ऐसे ही आया था। तांगा चला तो सतीश का मन गहरे अवसाद में डूबने लगा। स्टेशन आते समय मन में विशेष उत्साह और प्रसन्नता चाहे ना रही हो, पर ऐसी खिन्नता भी नहीं थी। डूबने डूबने का यह एहसास भी नहीं था। अब उसकी नज़र पास बैठे आलोक के सीने की चौड़ाई में ही बंद कर रह गई थी और मन कहीं गहरे डूबने लगा। कैसा शहर है अजमेर? आप खुद ही देख लीजिए, दो चार दिन तो ठहरिएगा ही। अरे नहीं साहब, आज रात को ही वापस लौटना है। शकुन जी का इतना आग्रह था, फिर आपका कार्ड मिला तो लगा आना ही पड़ेगा। एक बोझ सा हटा। ऐसे खुले व्यवहार का जन्म किसी रहस्य से तो हो ही नहीं सकता। वो व्यर्थ ही बैठे बैठे कुड़ रहा है। ये उसका अपना ही हीन भाव है और कुछ नहीं।
पर उसकी ये स्वस्थ भुजाएं, उन पर उभरी मछलियाँ, इसका तो सभी कुछ बहुत स्वस्थ होगा। सवेरे पता नहीं क्यों एकाएक शकुन ने अपना इरादा ही बदल दिया था। मैं स्टेशन नहीं जाऊंगी, तुम ही जाकर ले आओ। कहीं थोड़ा आश्वस्त और संतुष्ट सा होते हुए भी उसने कहा था, अरे वाह, ये भी कोई बात हुई भला, इतना आग्रह करके बुलाया है और अब लेने नहीं जाओगी। शिष्टता भी तो कोई चीज़ होती है आखिर। तुम तो पहुंच ही जाओगे, घर से कोई भी जाए क्या फ़र्क पड़ता है। सतीश ने गौर से शकुन को देखा। क्या सचमुच शकुन उसे और अपने को एक ही समझती है? कितने सहज भाव से उसने कह दिया कि कोई भी चला जाए क्या फ़र्क पड़ता है। और एक वो है जो दो दिन से पता नहीं क्या क्या सोच रहा है। उसके मन का तनाव एकाएक ही ढीला हो गया। फिर भी उसने कहा था, मैं तो पहचानता भी नहीं, चलना तुमको भी चाहिए। तस्वीर तो तुमने देखी है, पहचान ही लोगे। खैर पहचान तो लूँगा ही। और उसे लगा वो तस्वीर ना भी देखता तो भी पहचान लेता। और स्टेशन क्या, हज़ारों की भीड़ में भी वो आलोक को पहचान सकता है। शकुन मुस्कुराई थी। उस समय तो सतीश नहीं भाप सका, पर अब उसे लगने लगा था कि शकुन की उस मुस्कुराहट में कहीं बड़ा तीखा व्यंग्य लिपटा हुआ था। विचित्र संयोग है, पहली बार जयपुर आया था तो शकुन जी से मुलाकात हुई थी, इस बार आया तो उनके घर आना पड़ा। आलोक हंसा। ये सारी बात इतने सहज ढंग से कैसे कर लेता है? इसे क्या नहीं मालूम कि शकुन के निमंत्रण पर यूं चले आने से मैं, शकुन का पति, कुछ गलत अर्थ भी तो लगा सकता हूँ। पर ऐसी बात का बोध तभी होता है जब आदमी के अपने मन में पाप हो। नहीं नहीं, ये सब मेरा भ्रम है, कहीं भी तो कुछ नहीं है। आलोक से मिलकर आते ही शकुन ने भी तो सब कुछ बता दिया था। सब कुछ तो ठीक है, गलत कहीं कुछ है तो उसके भीतर ही है। छी, मन के संशय ने उसकी आत्मा को भी कितना दुर्बल बना दिया है। आलोक शकुन का ही नहीं, उसका भी मेहमान है। शकुन कोई उससे अलग तो है नहीं। वो ज़बरदस्ती ही अलगाव को पैदा कर रहा है और व्यर्थ ही कष्ट पा रहा है। कुछ होता तो शकुन उसे यूं अकेले स्टेशन भेजती। घर आते ही उसने आलोक की अटैची स्वयं उठा ली। आलोक ने थोड़ा सा विरोध भी किया, पर वो नहीं माना। आखिर आलोक उन लोगों का मेहमान है। सामने बरामदे में ही शकुन प्रतीक्षा में खड़ी थी। उन्हें देखकर दोनों सीढ़ियां उतरकर सड़क पर आ गई। देखो सही आदमी को ही लाया हूं ना। तीनों हंस पड़े और उसने सोचा अब ऐसे ही व्यवहार करेगा, बहुत ही सहज और स्वाभाविक ढंग से। मन एकाएक ही हल्का हो आया। तीनों भीतर घुसे तो सजा हुआ कमरा उसे स्वयं बड़ा अच्छा लगा। आखिर इस घर का मालिक तो वही है। शकुन कुछ औपचारिक सी बातें पूछ रही थी और वो मन ही मन सोच रहा था, आज वो सबको खूब हंसाएगा, ऐसे ऐसे चुटकुले सुनाएगा कि बस। लेखक वो चाहे ना हो, पर ऐसी बढ़िया कंपनी दे सकता है कि एक बार मिलने के बाद लोग उसे आसानी से भूल नहीं सकते। शकुन को वो आलोक के सामने कतई महसूस नहीं होने देगा कि उसका पति मात्र एक क्लर्क है, बूढ़ा और डल। कितने दिन हो गए हैं उसे हंसे और हंसाए। आलोक दीवार पर लगी उन लोगों की तस्वीर को देख रहा है जो उन्होंने विवाह के बाद ही खिंचवाई थी। ये क्या बहुत पुरानी है, इसमें तो बड़े यंग और स्मार्ट लग रहे हैं आप लोग।
सतीश को लगा ये रिमार्क केवल शकुन के लिए ही दिया गया है, उसे तो बस यूं ही औपचारिकता के नाते शामिल कर लिया है। और एकाएक उसने शकुन की ओर देखा तो पहली बार इस बात पर ध्यान गया कि बड़े यत्न से उसने अपने उन सब पक्षों को पूरी तरह उभारा है जहाँ जहाँ से वो सुंदर लगती है। पर उससे क्या, ये तो बहुत ही स्वाभाविक है। उसे ऐसी छोटी छोटी बातों का ध्यान भी क्यों आता है? शकुन, अब तुम गर्म चाय पिलाओ तो आलोक जी की थकान भी थोड़ी उतरे और थोड़ी ताजगी और गर्माहट भी आए। अपने स्वर की स्वाभाविकता उसे स्वयं बड़ी अच्छी लगी। मैं सिगरेट पी लूँ? होठों में सिगरेट दबाते हुए आलोक ने अनुमति मांगी। मुझे तो अभी भी जैसे विश्वास ही नहीं हो रहा है कि आप हमारे घर आए हैं। बड़े गदगदाते भोलेपन में शकुन बोली, लो, कमाल कर दिया। सशरीर सामने बैठकर भी यदि विश्वास न दिला सकूं तब तो मामला बड़ा मुश्किल है। आलोक जोर से हंसा। मैं सचमुच कितनी खुश हूँ कि आपने मेरा निमंत्रण स्वीकार कर लिया। मैं तो इस बात से खुश हूँ कि तुमने किसी को निमंत्रण दिया तो। आलोक जी, आपको शायद विश्वास नहीं होगा, आप पहले आदमी हैं जिसके आने पर शकुन यूँ खुश हो रही है, वरना शकुन को इस घर में तीसरे आदमी की उपस्थिति तक बर्दाश्त नहीं होती। चलिए बेकार बदनाम मत कीजिए, ठुनक कर शकुन बोली। देखिए आलोक जी, घर के नाम पर कुल एक कमरा है हम लोगों के पास। ये पार्टीशन भी डेढ़ साल से लगा है, पहले तो ये भी नहीं था। कोई भी आ जाता तो समझ में नहीं आता कि हम कहाँ सोए बैठे हैं, उसे कहाँ सुलाए बिठाएं। फिर मुझे एकांत और प्राइवेसी पसंद है, अब चाहे कोई कुछ भी कह ले। एकांत, प्राइवेसी, क्या आलोक इन शब्दों का अर्थ नहीं समझेगा? तब तो मेरे आने से भी आपको कष्ट होगा। वैसे मैं तो आज रात को ही चला जाऊंगा। धत, बीच में ही बात काटते हुए शकुन बोली, कैसी बातें करते हैं आप भी? आपके आने से कष्ट, ये तो हमारा सौभाग्य है। हाँ, आपको ज़रूर कुछ कष्ट हो सकता है, पर हमारी खातिर इसे भी सही है। फिर एकाएक पूछा, क्या आप आज ही चले जाएंगे? बिल्कुल, हर हालत में। कल सवेरे मुझे चले ही जाना है। बुढ़िया नौकरानी चाय ले आई। सतीश ने देखा ट्रे बड़े करीने से सजाई गई है। शकुन शायद पहले ही सब कुछ कर आई थी। शकुन के मुंह से बार बार हम हम शब्द सुनकर सतीश का आत्मविश्वास जैसे बढ़ सा रहा था। शकुन ने और ठहरने के लिए एक बार भी नहीं कहा। आलोक भी ठहरने को व्यग्र नहीं। सभी कुछ तो बड़ा नॉर्मल है। नहीं, तुच्छता से जन्मे सारे संदेहों को वो पोंछ देगा। चाय चलती रही। शकुन बड़ी आत्मीयता भरी मनुहार से आलोक को खिला रही है। आज उसे अपना घर क्लर्क के घर से छोटे अफसर के घर के रूप में बदला हुआ लग रहा है। एक नामी लेखक उसके घर में बैठा हुआ है। उसकी पत्नी सजी सवरी कलफ की साड़ी पहने सबको सर्व कर रही है और इस घर और इस स्त्री का स्वामी वो है, केवल वो। इधर उधर की गपशप चलती रही। आलोक खुशमिजाज, हंसमुख और खुले स्वभाव का व्यक्ति है। अभिमान या बड़प्पन का बोध तक नहीं। शकुन खास नहीं बोल रही, केवल सुन रही है। वैसे बोलना उसे ही सबसे ज़्यादा चाहिए। जो भी हो आखिर वे है तो उसी का मेहमान। तुम ज़रा तरकारी ले आओ, पहले नहा लूँ? नहीं, नहाना बाद में, पहले तरकारी ले आओ, अधिकार भरे स्वर में आदेश देती सी शकुन बोली। और सतीश को लगा जैसे अब वो थोड़ा एकांत चाहती है, प्राइवेसी।
हवा उल्टी थी या पता नहीं क्यों साइकिल बड़ी भारी चल रही थी और सतीश को पूरा जोर लगाकर पैडल मारने पड़ रहे थे। वो लौटा तो शकुन और आलोक आमने सामने बैठे बातें कर रहे थे। दोनों के बीच सिगरेट का हल्का सा धुआं छाया हुआ था। उसे देखते ही शकुन ने अपनी बात अधूरी छोड़ दी। ना मालूम सा खिंचाव भी उसे शकुन के चेहरे पर दिखाई दिया। ले आए, ज्यों के त्यों बैठे बैठे ही उसने पूछा। उठकर उसने थैला तक नहीं लिया। अब तुम नहा लो, तरकारी उधर माँ जी को ही दे देना। हाँ हाँ देखिए, आप लोग अपने रूटीन में किसी तरह की गड़बड़ ना करिएगा। आप ऑफिस कितने बजे जाते हैं? दस बजे पहुंचना होता है, साढ़े नौ के बाद निकल जाता हूँ। सतीश ने किसी तरह शब्दों को ठेल कर जवाब दिया। और तुम? पंद्रह मिनट में ही स्थिति तुम पर आ गई? नहीं, शायद बहुत पहले से ही यही स्थिति चल रही थी। मैंने तो आज छुट्टी ले ली है, एक दिन के लिए आप आए हैं, सारा दिन स्कूल में गुजार दूंगी तो आपसे बात कब करेंगे? करेंगे तो क्या शकुन मुझसे भी छुट्टी लेने के लिए कहेगी? यदि कहा तो क्या वो ले लेगा? लेनी चाहिए उसे? नहीं, बहुवचन का प्रयोग तो वो अपने लिए भी कई बार करती है। चाय के समय चुप क्यों बैठी थी? करती ना उस समय बात। और आलोक अब रूटीन गड़बड़ करने की बात क्यों नहीं करता? कुछ देर पहले तक तो छुट्टी की कोई बात भी नहीं थी। और उसे लगा कि फिर सब कुछ गड़बड़ा गया है, बाहर भी और उसके अपने भीतर भी। वो नहाकर लौटा और पार्टीशन के इधर निःशब्द तैयार होने लगा। कान उसके उधर ही लगे हुए थे। शायद किसी किताब का जिक्र हो रहा था, बोल आलोक ही रहा था। शकुन को जो बातें करनी है वो करती क्यों नहीं? शायद वो उसके जाने की राह देख रही है। ऐसा ही है तो वो इधर ही रहेगा, क्यों व्यर्थ ही उन लोगों के बीच जाकर बैठे? पर उससे रहा नहीं गया। तुम यहाँ बैठो, मैं ज़रा खाने के लिए माँ जी को समझाऊं। सतीश बैठ गया, पर उसे समझ ही नहीं आया कि वो क्या बातें करे। आलोक ने एक नई सिगरेट सुलगाते हुए कहा, आपका जो काम है उसके साथ साहित्य का तो कोई संबंध बैठता ही नहीं। ये शौक आपको कैसे लगा आखिर? शौक कहाँ है, शकुन कहानी उपन्यास पढ़ने की शौकीन है, सो बस खाली समय में मैं भी पढ़ लेता हूँ। साहित्य की कोई खास समझ वमझ तो है नहीं। वो कह तो गया, पर फिर उससे लगने लगा कि कहीं कुछ गलत ना हो गया हो। एजुकेशन बोर्ड में काम करने वाला आदमी साहित्य में रुचि नहीं रख सकता या साहित्य नहीं समझ सकता, ऐसा कोई नियम तो है नहीं। कौन कहता है कि वो साहित्य नहीं समझता? अच्छा हुआ कि शकुन यहाँ नहीं है, अब उसे कोई वजनदार बात पूछनी चाहिए। कुछ सोचकर उसने पूछा, अच्छा ये बताइए, आप लोग जो लिखते हैं उसका आधार वास्तविकता होती है या मात्र कल्पना? मेरा मतलब जो आप स्वयं भोग चुके होते हैं वही लिखते हैं या? इस विषय में कोई निश्चित नियम तो नहीं है। सतीश की अधूरी बात का पूरा मतलब समझते हुए आलोक बोला, अलग अलग लोगों का अपना अलग अलग ढंग होता है। अपने बारे में मैं यही कह सकता हूँ कि मेरी वही रचनाएं ज़्यादा सशक्त या सजीव हैं जिनको मैंने स्वयं भोग कर लिखा है। फिर एक क्षण ठहर कर बोला, बड़ा विचित्र प्रोसेस होता है ये भी। जिन स्थितियों में हम पूरी तरह इन्वॉल्व होते हैं वहाँ भी कभी कभी बड़ी निर्ममता से काट कर हमें अपने को तटस्थ रखना पड़ता है और कहीं कहीं बिना किसी लगाव के भी पूरी तरह इन्वॉल्व होने का अभिनय करना पड़ता है।
इस मामले में लेखक को बड़ा निर्मम होना पड़ता है। सतीश जी, माँ की मौत पर जब सारा घर बैठकर रो रहा था, बिलख रहा था, मेरा मन सारी स्थिति से अनछुआ रहकर उसी घटना पर कहानी बुन रहा था। दूसरी की बात क्या कहूँ, कभी कभी मुझे खुद नहीं विश्वास होता कि इससे ज़्यादा वजनदार बात तो उसके दिमाग में आ भी नहीं सकती। ये तो बैठकर ज्ञान ही बघारने लगा। उसे लिखने के प्रोसेस में कोई दिलचस्पी नहीं है। अच्छा हुआ शकुन यहाँ नहीं है, वरना इसके बाद वो क्या पूछता। आलोक बोले चला जा रहा था। कभी कभी ऐसी व्यक्तियों में कहानी की गंध आती है जिनसे लगाव तो क्या हमारा विशेष परिचय भी नहीं होता, फिर भी कहानी निकालने के लिए हमें लगाव ओढ़ना पड़ता है। यूँ समझिए एक्टिंग करनी पड़ती है। बड़ा खतरनाक खेल होता है ये। कभी कभी तो एक कहानी की दस गुनी कीमत भी अदा करनी पड़ती है। तभी शकुन आ गई और सतीश के दिमाग में कुछ कौनते कौनते रह गया। आलोक जी, आप भी नहा लीजिए, असली थकान तो नहाने से ही जाएगी। मैं गर्म पानी रख आई हूँ। नहा लेंगे, जल्दी क्या पड़ी है? मैं कोई ब्राह्मण तो हूँ नहीं कि नहाकर ही मुँह जूठा करूँगा। शकुन हंसी। सतीश को हल्का सा अफसोस हुआ कि वो हंस क्यों नहीं सका। नहीं, नहा डालिए, आलोक की अटैची उठाकर सामने टेबल पर रखती हुई शकुन बोली। ये अपनत्व भरा अधिकार कहाँ से आ गया? और फिर उसे लगने लगा कहीं कुछ है जो उसे मालूम नहीं है। जो कुछ जिस रूप में सामने है मात्र वही नहीं है, इसके परे कहीं कुछ और भी है। आलोक के जाते ही शगुन ने कहा, कमीज़ तो नहीं पहन लेते, कितनी मुस रही है ये। क्यों, ठीक है ये, मैं हमेशा ही कमीज़ तीन दिन पहनता हूँ, आज ही ऐसी कौन सी खास बात है? वो शकुन को जता देना चाहता है कि आलोक उसके लिए कोई विशेष महत्व नहीं रखता। शकुन चुपचाप सतीश का खाना लेने चली गई। रोज़ की तरह वह उसे खिला रही है, पर सतीश को लग रहा है कि शकुन ने हर काम की योजना बना रखी है। सतीश के सामने तो समय बर्बाद ही होता, सो वो समय पर नहाने में लगवा दिया। उधर सतीश जाएगा और उधर आलोक तैयार। शकुन ने एक बार भी उससे तो छुट्टी लेने के लिए नहीं कहा, बल्कि शायद वो मन ही मन मना रही है कि जल्दी से जल्दी सतीश वहाँ से चला जाए। इतनी साफ बात है और वो समझ नहीं रहा है। क्रीम रंग के अंडी के कुर्ते में जचा जचाया आलोक घुसा तो सतीश को अपनी मुसी हुई कमीज़ अखर गई। आज उसे कमीज़ बदल ही लेनी चाहिए थी, शकुन ने ठीक ही कहा था। उसे लगा लड़की करते करते सचमुच में डल हो गया है। समय पर उसे कोई बात सूझती ही नहीं, बाद में बेवकूफ़ों की तरह अफसोस करता रहता है। तो आप तो चले। हाँ, मैं तो अब चला, शकुन है आपके पास? और उसने देखा शकुन मुग्ध भाव से आलोक को देख रही है। लौटिएगा कब? अब तो साढ़े पाँच पर ही मुलाकात होगी, शाम को बाहर चलेंगे, और कुछ नहीं तो यहाँ का दौलत बाग और आना सागर ही देख लीजिए। शकुन को तो वो जगह बड़ी प्रिय है। शादी के बाद की कुछ शामें तो हमारी वहीं बीती। वहाँ जाते ही शकुन को बस हनीमून का सा मूड आ जाता है आज भी। और सतीश हंस पड़ा। उसने सोचा, बड़ी मार्के की बात वो कहता जा रहा है। आलोक जान ले कि उन दोनों के बड़े मधुर संबंध हैं। उसके मन में कोई ऐसी वैसी बात हो भी तो निकाल दे। अच्छा साहब चलें। और वो बाहर आ गया। रोज़ की तरह शकुन भी बाहर आई उसे विदा करने। पर सतीश को इस समय भी शकुन के चेहरे पर वही मुग्ध भाव दिखाई दिया जो आलोक को देखते समय उभर आया था।
उसे लगा वो देख अवश्य उसे रही है, पर मन में कहीं आलोक को ही देख रही है। एक बजे तक जैसे तैसे अपने को फाइलों में डुबोए रखने का प्रयत्न करता रहा। फिर एकाएक उसे लगा, अब नहीं ठहरा जाएगा। उसने उसी समय एक स्लिप लिखकर बॉस के कमरे में भेज दी कि उसकी तबीयत ठीक नहीं है, सो वो घर जा रहा है और निकल आया। घर लौटना ठीक होगा? दोनों यही तो समझेंगे कि मुझे उन लोगों पर संदेह है। अगर ऐसी कोई बात नहीं हुई तो कितना ऊँचा समझेंगे वो लोग। आत्मग्लानि से उसका मन भर आया। पाँच साल के विवाहित जीवन में उसे कोई ऐसी बात याद नहीं जो शकुन के प्रति उसे शंकालु बना दे। पिछले दो साल से वो खिन्न अवश्य रहती है, कुछ दूर दूर भी रहती है। उसका कारण तो वह स्वयं जानता है। कितना स्वाभाविक है उसका यूँ खिन्न रहना। फिर खिन्नता तो दो साल से चल रही है, जबकि आलोक से परिचय कुल चार महीने का है। दोनों बातों को एक साथ जोड़ने का कोई तुक ही नहीं। सचमुच ये उसका अपना कॉम्प्लेक्स ही है, जिसे उसने इतना शंकालु और ओछा और कुछ हद तक कमीना भी बना दिया है। अपनी ऐसी हरकतों से तो कभी कभी उसे स्वयं भी विश्वास होने लगता है कि उसका भय नहीं, सच ही है, वरना ये सब क्यों हो? उसे रोज़ की तरह ऑफिस में काम करना चाहिए था, पर अब अब कुछ नहीं। सीधा घर जाएगा और साफ कहेगा कि वो भी छुट्टी लेकर आ गया है। आलोक जी आखिर रोज़ रोज़ तो हमारे घर आने से रहे। फिर वो उनको घुमाने ले जाएगा। पहले वो उन्हें सोनी जी का मंदिर दिखा देगा, फिर वो लोग आना सागर पर जाकर बैठ जाएंगे। वहीं वो अपनी लतीफ़े सुनाएगा। वो सब तो अभी रह ही गए। वो चुन चुन कर लतीफ़े याद करने लगा। कौन कौन से लतीफ़े उसके नाम से प्रसिद्ध हो गए थे। गाड़ी तो रात को दस बजे जाती है। आना सागर से तांगा लेकर वो उसे कॉफ़ी हाउस ले जाएगा। बड़े शहरों के मुकाबले में तो यहाँ का कॉफ़ी हाउस कुछ भी नहीं, फिर भी कम से कम ये तो दिखा ही देगा कि वो सिर्फ क्लर्क ही नहीं, इस ज़िंदगी से भी परिचित है। लेखक लोग तो कॉफ़ी हाउस में ही बैठे रहते हैं। कुछ रुपए ही तो खर्च होंगे, पर शकुन कितनी प्रसन्न होगी। वो उसके इस आरोप को गलत सिद्ध कर देगा कि उसे आलोक का आना अच्छा नहीं लगा। इसमें अच्छा ना लगने की बात ही क्या है भला। पर घर आया तो पता नहीं क्यों उसने साइकिल घर से दस कदम दूर ही रख दी। दबे पांव वो सीढ़ियाँ चढ़ा। उसका दिल घबराने लगा था, मानो वो किसी दूसरे के घर में चोरी से घुस रहा हो। कुछ क्षण बरामदे में खड़े रहकर वो आहट लेता रहा, शायद कुछ बातचीत की आवाज़ आ रही हो, पर कहीं कुछ भी नहीं था। दरवाज़ा बंद था। फिर भी उसने हल्के से धक्का दिया, शायद खुल ही जाए। नहीं, दरवाज़ा भीतर से बंद था। अब फिर उसने दरवाजे से कान लगाया। बाहर के कमरे में बैठकर बात कर रहे होते तो बाहर साफ साफ आवाज़ आती। इसका मतलब है सोने वाले हिस्से में बैठे हैं। पर उधर तो शकुन किसी को नहीं आने देती। आलोक शायद किसी की श्रेणी में नहीं आता अब। और एकाएक मन हुआ कि लात मारकर वो दरवाज़ा तोड़ दे और भीतर दोनों को रंगे हाथों पकड़ ले। शकुन को बातें करनी थी इसलिए तो छुट्टी ली थी, पर बातों का तो कोई सिलसिला ही नज़र नहीं आता। भीतर क्या हो रहा है आखिर? कैसे जाने, कहाँ से जाने?
इस समय घर का दरवाज़ा रोज़ ही बंद रहता है, पर रोज़ शकुन घर पर नहीं रहती है इसलिए। आज इसका भीतर से बंद होना कोई विशेष अर्थ नहीं रखता। क्या वो लौट जाए? नहीं, वो लौट कर नहीं जाएगा। वो दरवाज़ा खटखटाएगा और देखेगा कि खोलने में कितनी देर लगती है। वो चेहरा देखकर ही भाप लेगा कि भीतर क्या हो रहा था। वो फिर एक कदम आगे बढ़ा, दरवाज़ा खटखटाने के लिए हाथ भी उठाया, पर बस दरवाजे को धीरे से छूकर रह गया। नहीं, उसे इस तरह अधीर नहीं होना चाहिए। मान लो कुछ नहीं हुआ हो तो उनकी नज़रों में तो गिरेगा सो गिरेगा ही, अपनी नज़रों में कितना गिर जाएगा। एकदम उसे खिड़की का ख्याल आया। खिड़की भी भीतर से बंद थी। अच्छा, खिड़की बंद करने की क्या ज़रूरत थी? ऐसी सर्दी तो अब रह नहीं गई। कमरे में हवा आने के लिए खिड़की और दरवाज़ा ही तो है बस, दोनों ही बंद है। तो उसने सारी खिड़की पर नज़र दौड़ाई, कहीं कोई छेद हो जहाँ से वो भीतर झांक सके, पर कहीं एक छोटा सा सुराख तक नहीं मिला। फिर उसने दरवाजे को टटोला, कहीं कुछ नहीं। उसके पहले उसे इस बात का ख्याल क्यों नहीं आया? एक सुराख ही करके रख देता। पर वो इस तरह अपराधी क्यों महसूस कर रहा है? ये उसका अपना घर है, इसमें वो जब चाहे आ जा सकता है। आखिर वो अपने घर में ही तो आया है। अपने घर में आना ना चोरी है ना गुनाह। उसे क्या होता जा रहा है कि वो अकारण ही डरने लगता है। जैसे ही शकुन दरवाज़ा खोल देगी, कह देगा कि वो भी आधे दिन की छुट्टी लेकर आया है। तभी उसके सामने शकुन का चेहरा घूम गया, आंखों में धिक्कार और भर्त्सना भरे। मान लो वो यही कह दे, आखिर आ गए ना, तुम इसके सिवाय और कर ही क्या सकते थे। हाथ फिर निर्जीव हो गया। कोई तो आवाज़ आए किसी तरह की। खोलते मन को यह निश्चय तो बंधे कि भीतर की वास्तविक स्थिति क्या है। और उसे लगने लगा कि जिस तरह उसने शकुन की पलकें चूमना छोड़ दिया था, वैसे ही अब उसे बाहों में लेना भी छोड़ देना पड़ेगा। शायद धीरे धीरे करके उसे पूरी की पूरी शकुन को ही छोड़ देना पड़ेगा। वो संशय में क्यों पड़ा हुआ है? उस जैसा बेवकूफ़ आदमी शायद ही दुनिया में हो। सब कुछ आंखों से देखकर ही जाना जाता है। क्या वो कुछ भी अनुमान करने का मादा नहीं रखता? शकुन आजकल जिस मनस्थिति में है उसे क्या वो नहीं जानता? तो क्या शकुन? वो नगरा, गुलाबबाड़ी, आदर्श नगर, जाने कहाँ कहाँ साइकिल लिए घूमता रहा। उसे बराबर लग रहा था कि कहीं बहुत बड़ा धोखा उसके साथ किया जा रहा है। उसका मन हो रहा था कि वो सब पर थूकता चले। क्या करे अब वो, कहाँ जाए? उसका कोई घर नहीं, कोई अपना नहीं। जिस शकुन को पिछले पाँच साल से वो अपने शरीर के अभिन्न अंग की तरह प्यार करता आ रहा है, वो इस समय किसी और की बाहों में पड़ी मस्ती मार रही होगी। और वो है जो बेघर बार होकर यूं दर दर भटक रहा है। और यूं ही निरुद्देश्य भटकते भटकते जब वो पूरी तरह लस्त हो गया तो फिर आना सागर की बारादरी के उसी कोने पर आकर बैठ गया। उसे लगा आज उसमें और उन आवारा बेघर बार लोगों में कोई फ़र्क नहीं रह गया है जो दिन रात यहाँ पड़े रहते हैं। वो भी अब यहीं पड़ा रहेगा। उसे कोई नौकरी नहीं करनी है, कोई काम नहीं करना है। कौन है उसका जिसके लिए खून पसीना एक करे? उसे सबसे नफरत होने लगी।
और उसे लगा वो सचमुच ही पौरुषहीन है। कोई मर्द बच्चा होता तो दो लात मारता दरवाजे पे और झोटा पकड़कर बाहर कर देता शकुन को और दो झापड़ मारता उस लफंगे को। उसके सारे अस्तित्व को बुरी तरह मथता हुआ आज ये विश्वास पूरी तरह उसके मन में जम गया कि वो पुरुष नहीं है और उसे लगा ये बात तो वो बहुत पहले से ही जान गया था, तभी तो कभी उसकी हिम्मत नहीं हुई कि डॉक्टर को दिखाए। आज के व्यवहार ने तो पूरी तरह सिद्ध कर दिया। लानत है उस पर, थू। उसने सामने पानी में थूक दिया। कोई असली मर्द बच्चा होता तो उसे अपने आप से नफरत होने लगी थी। ठीक ही तो किया शकुन ने। कौन औरत ऐसे नामर्द की पत्नी होकर रहना पसंद करेगी? और फिर वो निढाल होकर लेट गया। उसकी आंखों के कोनों में आंसू बहने लगे। वो मन ही मन गालियां देने लगा। साला शोदा कहीं का, कहानी लेने आया है। शकुन ने उसे ज़रूर बता दिया होगा। शकुन किस जन्म का बैर तुमने मुझसे निकाला है? उस आदमी के सामने मुझे नंगा किया जिसके सामने मुझे वस्त्रों की सबसे ज़्यादा आवश्यकता थी। बजरंगगढ़ की आरती फिर गूंज उठी। तो क्या सात बज गए? वो ज़रूर भले आदमी बने उसकी राह देख रहे होंगे। अब वो यदि घर चला जाए तो दोनों कैसा नाटक करेंगे? शकुन लड़ेगी कि इतनी देर क्यों कर दी? दो घंटे से इंतज़ार में बिठा रखा है। सारा प्रोग्राम गड़बड़ कर देते हैं। मन ही मन चाहे खुश हो रहे होंगे साले, मस्तियाँ मार रहे होंगे। आलोक ने कहा ही था कि जहाँ हम इन्वॉल्व नहीं होते वहाँ भी कभी कभी अभिनय करना पड़ता है। पर शकुन वो ही अभिनय कहाँ से सीख गई? उसी ने सिखा दिया होगा अपना उल्लू सीधा करने के लिए। ये अभिनय तो सभी स्तरों पर चल रहा है और शायद शुरू से ही चल रहा है। वही बेवकूफ़ है जो कुछ समझा नहीं। तभी शकुन चार महीने से प्रसन्न रहने लगी थी, वरना बाकी स्थिति तो ज्यों की त्यों ही है। ये प्रेम तो चार महीने से पक रहा है, वरना दो चार घंटे में कोई विवाहित स्त्री एक अजनबी के साथ यूं कमरा बंद करके बैठ सकती है? क्या क्या हुआ होगा? शकुन ने आखिर क्या सोच रखा है? क्या चाहती है वो? और जाने कैसे कैसे दृश्य उसकी आंखों के सामने घूमने लगे। आज वो घर लौटेगा ही नहीं। आज सालों को जश्न मनाने दो, मेरे अपने घर में मेरा श्राद्ध करने दो, मैं यहीं पड़ा रहूँगा। किसका घर और किसकी बीवी? उसने रुमाल से अपना चेहरा ढक लिया। ये मुंह किसी को भी दिखाने लायक नहीं। धीरे धीरे आरती का स्वर शून्य में डूब गया। केवल आरती के घंटे बजते रहे, टन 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 टन। थोड़ी देर बाद सतीश उठा और साइकिल पर बैठकर चल पड़ा। उसे लग रहा था कि वो थककर चूर हो गया है और भीतर ही भीतर इस तरह टूट गया है कि उसका सब कुछ एकदम जड़ और सुन्न हो गया है। कुछ भी सोचने समझने की शक्ति उसमें रह नहीं गई है। यहाँ तक कि उसे ये भी नहीं मालूम कि वो जा कहाँ रहा है। पर थोड़ी देर बाद वो अपने घर के सामने ही था। ठीक है, वो घर ही जाएगा। ये घर उसका है, जाना ही है तो शकुन जाए, जिसे अब इस घर में अच्छा नहीं लगता। वो क्यों यूं मुंह छुपाए छुपाए फिरता रहे।
उसे देखते ही शकुन ने भौहें चढ़ाकर कहा, कमाल कर दिया तुमने तो, अब आ रहे हो। उसके स्वर में शिकायत थी। हम लोग तो पाँच बजे से आपकी प्रतीक्षा कर रहे हैं। आलोक का स्वर था। दोनों साले कपड़े बदलकर जच जचाकर बैठे हैं। बड़ी तीखी सी नज़रों से उसने उन्हें देखा। माना कह रहा हो, क्यों मुझे बेवकूफ़ बना रहे हो? कुछ ज़रूरी काम आ गया था। अपराधियों की तरह सतीश के स्वर में क्षमा याचना का पुट क्यों आ गया है? असली अपराधी तो वो हैं। जिस दिन घर में कुछ होगा उस दिन ज़रूर तुम्हारे ऑफिस में भी काम आएगा। छोड़ आते कल के लिए, कह देते आज मैं ठहर नहीं सकता। तेरिया चरित्र, कोई कह सकता है इस शकुन को देखकर कि पति के जाते ही ये औरत। चाय दो ज़रा। किसी तरह शब्दों को ठेल कर उसने कहा। पहले उसने सोचा था वो किसी से कुछ बोलेगा नहीं, चाय भी नहीं मांगेगा, पर फिर लगा क्यों नहीं मांगेगा? जब तक शकुन इस घर में रहेगी उसे पत्नी की तरह उसके हर आदेश का पालन करना पड़ेगा। देखे कर दे तो मना चाय को, अभी दिखा देता है वो भी। हाथ मुंह धोने के लिए जब वो अंदर गया तो उसने शकुन को कहते सुना, बहुत थक जाते हैं ऑफिस के काम से। शायद सतीश की रुखाई की सफाई दे रही है वो आलोक को। हाँ, वो थक जाता है, वो बहुत कमज़ोर है, दुर्बल, बिल्कुल दुर्बल, नामर्द। कह दे सारी दुनिया में ढिंढोरा पीट दे, वो है जैसा है। उसका मन फिर सुलगने लगा। सर्दी हो चली थी, फिर भी वो तौलिया लेकर नहाने घुस गया। गुसल खाने के बाहर से उसे शकुन का स्वर सुनाई दिया, ये क्या, तुम इस समय नहा रहे हो ठंडे पानी से? बीमार पड़ोगे क्या? सुनो तो। उसने पूरा नल खोल दिया तो पानी की आवाज़ में शकुन का स्वर डूब गया। बकने दो कमबख्त को। एक बार पानी की ठंडक ने उसे भीतर तक कपा दिया, फिर भी उसे नहाना अच्छा लग रहा था। जलन जैसे ठंडी होती जा रही थी। काफ़ी देर तक पानी के नीचे रहने के बाद उसने नल बंद कर दिया। अपना शरीर पोंछकर कुछ देर तक वो यूं ही खड़ा रहा। फिर एकाएक उसका अपना ही मन ग्लानि और वितृष्णा से भर उठा। सब क्या होता जा रहा है उसे? इन लोगों के साथ साथ क्यों अपना दिमाग खराब करता जा रहा है? नहीं, जैसा भी होगा वो अपने को संयत रखेगा। उसने सोचा वो बड़े स्वाभाविक ढंग से चाय पिएगा और उससे भी अधिक स्वाभाविक स्वर में कहेगा, देखिए मुझे सब कुछ मालूम है। बंद दरवाजे ऐसी बातों को छुपाकर नहीं रख सकते। आप लोग एक्टिंग करने में बहुत माहिर होंगे, पर मेरी आंखें भी कम तेज़ नहीं। शकुन चाहे तो आपके साथ जा सकती है। मुझ में इतनी उदारता है कि मैं अपनी पत्नी की राह में बाधा बनकर खड़ा ना हूँ, उसकी इच्छा पूरी करने में सहायक बनूं। ये लोग उसके ही घर में नाटक कर रहे हैं, क्लाइमैक्स वो कर दे। वो बाल बनाता जा रहा था और पलंग को देखता जा रहा था। कैसे सोएगा वो इस पलंग पर? पर वो बाहर निकला तो उससे कुछ भी नहीं कहा गया। शकुन चाय बनाने लगी तो आलोक ने कहा, हम लोग तो वैसे चाय पी चुके हैं, पर आपका साथ देने के लिए एक राउंड और सही। हाँ हाँ ज़रूर, शाम का सारा प्रोग्राम तो इन्होंने गड़बड़ कर दिया, अब चाय पी पी कर ही समय काटो। शकुन के स्वर में हल्का सा आक्रोश था।
चाय पी चुके हैं ये तो बता दिया, और क्या क्या कर चुके हैं ये क्यों नहीं बताते? बताने जैसी बात हो तब ना। फिर उससे लगा, वहीं क्यों ये प्रश्न नहीं पूछ लेता? कहिए, दिन भर क्या किया? बड़ा स्वाभाविक सा प्रश्न है, पर सारी स्थिति स्वाभाविक नहीं है, इसलिए इन्हें ये लगेगा कि मैं शक कर रहा हूँ। और मान लो इस प्रश्न का एकाएक दोनों को जवाब ही नहीं सूझे और खिसियाए से दोनों एक दूसरे का मुंह देखते रह जाएं, तब वो क्या करेगा? तभी शकुन उठी और भीतर से स्वेटर लाकर देती हुई बोली, लो अब कम से कम ये तो पहन लो, रात को ठंडे पानी से नहाए हो। अपनी जिद के आगे तुम किसी की बात सुनते भी हो कभी? ना चाहते हुए भी उसने स्वेटर पहन लिया। चोचले दिखा रही है। आठ तो बजने वाले हैं, चलने चलाने का तो यहाँ कोई सिलसिला ही नज़र नहीं आ रहा। दिन भर में ज़रूर प्रोग्राम बदल गया होगा। बाहों में भर भर कर शकुन ने एक दिन और ठहरने के लिए तो तैयार कर ही लिया होगा। कल फिर उसे ऑफिस भेज दिया जाएगा और अभी उसे मालूम पड़ जाएगा कि आलोक आज ठहर रहा है और वो कुड़ता रहेगा। दिखाने के लिए भी शायद खुश नहीं हो सकेगा। क्यों दिखावा करे वो? कौन साली उसे कहानी लिखनी है? अब तुम ज़रा बैठो, मैं खाना देखा हूँ। हाँ, मेरे साथ बैठने में क्या रखा है? शकुन जी तो काफ़ी इंटेलिजेंट हैं। हाँ बहकाओ बच्चू, मुझे खूब बहकाओ। यूँ क्यों नहीं कहते कि शकुन जी काफ़ी बेवकूफ़ समझ रखा है उसे? बता रही थी कि शादी होकर आई थी तब बस यूं ही थी। आपने ही रुचि पैदा की और सुविधाएं भी दी। सुनिए, शकुन उधर से बुला रही है। सतीश उठकर चला गया। देखो, अब आलोक जी को स्टेशन छोड़ने तुम ही जाना। मुझे घर ठीक करना है और कॉपियाँ देखनी है। दो दिन से इस चक्कर में कुछ किया नहीं, कल सारे नंबर देने हैं। सतीश ऐसे देखने लगा जैसे कुछ समझने की चेष्टा कर रहा हो। आलोक जी आज जा रहे हैं क्या? कमाल करते हो तुम भी, सवेरे ही बात हो गई थी। नहीं, मैंने सोचा शायद तुमने आग्रह करके रोक लिया होगा। कुछ आश्वस्त होते हुए उसने कहा, अरे बाबा आ गए सो ही बड़ी बात है। अब उन्हें कोई ज़रूरी काम है तो क्या करें? तो स्टेशन तो तुम भी चलो ना कम से कम। देखो सारे बर्तन बिखरे पड़े हैं, खाना खत्म होते ही पहले इन्हें जमाऊंगी। माँ जी तो खिलाकर चली जाएंगी, बाकी सब कुछ तो मुझे ही करना पड़ेगा। छोटा घर है, ज़रा सा बिखर जाता है तो दिक्कत दिखने लगती है। मुझे यूं भी बिखरा घर पसंद नहीं। उसके बाद कॉपियाँ भी तो देखनी है। पर देखो, मैंने इसीलिए तुम्हें इधर बुलाकर कह दिया है, वरना वहाँ तुम जिद करने लगोगे तो बना करना बड़ा भद्दा लगेगा। कुछ कहना मत। हाँ। सतीश और शकुन साथ साथ ही बाहर आए। सतीश को बात से भी ज़्यादा अच्छा लग रहा था इस तरह भीतर बुलाकर शकुन का उससे कुछ कहना। आलोक आए हैं तो क्या हुआ, उनका अपना भी तो कोई जीवन है। कोई ऐसी बात भी तो हो सकती है जो भीतर बुलाकर ही कही जाए। तो आलोक जा रहा है। शकुन फिर अपनी घर गृहस्थी और स्कूल की बातों में डूबने लगी है। खाने बैठे तो शकुन ने उसकी थाली में दो तीन अतिरिक्त चीज़ें रखते हुए कहा, तुम सवेरे ऑफिस गए थे तब तक ये बनी नहीं थी, अब तुम खा लो। गाजर का हलवा था, मटर की कचौड़ी थी, कुछ तो आप भी लीजिए आलोक जी। शकुन मनोहार कर रही थी। माफ़ करो बाबा, स्वस्थ ज़रूर कुछ ज़्यादा हूँ, पर खाता ज़्यादा नहीं हूँ। सवेरे का खाना भी अभी तक हजम नहीं हुआ।
ऐसा तो आपने सवेरे भी कुछ नहीं खाया, मैंने तो अपने हाथों से सब बनाया है। तो दिन भर इसने खाना बनाया? कहीं ऐसा तो नहीं कि ये बेचारी बैठकर उधर खाना बना रही हो और ये महाशय यहाँ दीवान पर लेट कर सिगरेट फूक रहे हो। आवाज़ आती कहाँ से? पर फिर दरवाज़ा बंद क्यों था? हो सकता है नींद आ गई हो, इसलिए दरवाज़ा बंद कर दिया हो। कमरा सड़क पर ही तो पड़ता है, तो ये क्या उसका अपना ही बुना हुआ जाल है जिसमें फंसकर वो दिन भर से छटपटा रहा है? उसने गौर से शकुन को देखा, उसके अंग प्रत्यंग को वो घूर घूर कर देखने लगा। कहीं कोई छाप है, कोई लक्षण, कोई लाल नीला दाग। शकुन खिला ज़्यादा रही थी, खा कम रही थी, पर वैसे सब कुछ बड़ा स्वाभाविक था। आप आज शाम को आ जाते तो आलोक जी को थोड़ा घुमा फिरा ही देते। सारा दिन घर में रखकर बोर कर दिया। सोच रहे होंगे कहाँ आ फंसे। वाह, बोर तो मैं तनिक भी नहीं हुआ। बढ़िया खाना खाया, डटकर गप्पे मारी। हाँ, सतीश जी के साथ बैठने का मौका नहीं मिला और आपका बड़ा प्रिय आना सागर नहीं देखा। सो वे अब की बार आऊँगा तब ज़रूर देखूँगा। फिर कुछ खट से बजा सतीश के दिमाग में। तो क्या फिर आने का प्रोग्राम बन चुका है? क्या है ये सब? उसे कुछ भी तो समझ नहीं आ रहा था। शरीर में तो उसके कुछ गड़बड़ है ही, पर लगता है दिमाग में और भी ज़्यादा गड़बड़ है। अब आप तांगा ले आइए। लगा जैसे शकुन जल्दी से आलोक को विदा करके अपने काम में लग जाना चाहती है। या कहीं ऐसा तो नहीं कि उसे भेजकर विदा की असली रस्म पूरी करनी है? उसके सामने तो औपचारिक से नमस्कार के अलावा कुछ हो नहीं सकेगा। तांगा लेने मैं भी साथ चलता हूँ, ज़रा टहलना ही हो जाएगा। टहलना क्या होगा, यहाँ बगल में तो टांगा मिलता है, यही ले आएंगे। हाँ, आलोक को कैसे जाने दे सकती है अभी? मैं तो आपका नौकर लगा हूँ जो तांगा ले आऊँगा। चलते समय शकुन ने कहा, समझ नहीं पा रही हूँ आलोक जी, आपको किन शब्दों में धन्यवाद दूँ। जब भी जयपुर आए तो यहाँ आने का कष्ट अवश्य करिएगा, और इस बार अकेले नहीं, परिवार सहित आइए। सबसे मिलकर और भी खुशी होगी। इस नई पुस्तक पर अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर भेजना। पाठकों की प्रशंसा ही हमारे लिए तो सबसे बड़ी प्रेरणा होती है, पर इसका ये मतलब नहीं कि तुम केवल प्रशंसा लिखकर भेजो। और आलोक हंसता हुआ तांगे पर बैठ गया। सारा तांगा नीचे को झुक गया। पता नहीं कितना वजन है कमबख्त में। स्टेशन से सीधे घर ही आ जाना, इधर उधर मत चले जाना। माँ जी भी चली जाएंगी, मुझे बहुत अकेला लगेगा। और सतीश को लगा जैसे आलोक के सामने ये कहकर उसने उसे उबार लिया। विदा देती अनमनी सी शकुन उसे बड़ी भोली, बड़ी सरल और बड़ी प्यारी सी लगी। उसने एक बार फिर सवेरे से अब तक की सारी बातें याद कर डाली। अगर अपने मन के संदेह से मुक्त होकर देखे तो कहीं भी कुछ नहीं है। एक भी तो बात ऐसी नहीं हुई जिसे वो आधार बनाकर यूं कष्ट पाए। नहीं नहीं, ये उसकी ही हीन भावना है जो उसे हर बात के दस दस अर्थ लगाने को मजबूर कर देती है। वो आज कितना बड़ा अनर्थ भी कर सकता था। उसे इस बात से बड़ी तसल्ली मिली कि ऐसा कुछ भी होने से पहले ही उसे सद्बुद्धि आ गई।
हाँ, आलोक की वो खातिर कर रही थी, बड़े श्रद्धालु भाव से, तो इसमें हुआ ही क्या? वो हर काम को पूरी लगन से करती थी। आलोक की खातिर की तो लगन से, अपना घर सजाया तो उतनी ही लगन से, और अब फिर सब ठीक ठाक कर रही होगी। वो बड़ी तरकीब से आलोक के लिखने के प्रोसेस वाली बात ज़रूर शकुन को बता देगा कि कैसे ये लेखक लोग बिना किसी लगाव के भी केवल कहानी वसूलने के लिए एक्टिंग करते हैं। कम से कम ये हल्का सा संकेत हो जाएगा शकुन के लिए कि यदि आलोक ने कुछ किया भी हो तो वह उसकी किसी भी बात या व्यवहार को गंभीरता से ना ले। उसका ओछापन भी नहीं दिखेगा और बात भी बन जाएगी। अपनी दूरदर्शिता पर वह स्वयं ही मुग्ध सा हो गया। कौन कहता है कि वो बेवकूफ़ है या डल? आलोक ने भी स्वीकार किया कि शकुन इंटेलिजेंट है, वो उसके संकेत को अवश्य ही समझ लेगी। और एकाएक उसे लगा जैसे सवेरे से जिस असह्य बोझ के नीचे वो तिलमिला रहा था, जिस मर्मांतक पीड़ा से छटपटा रहा था, वो सब एकाएक समाप्त हो गई है। गाड़ी चली तो बड़ी मशीनी ढंग से हाथ हिलाता रहा। उसने भी चलते समय शकुन वाली बात दोहरा दी, सपरिवार आइए कभी। आलोक आया और चला गया, और कहीं कुछ न हुआ। वो घर लौटेगा तो देखेगा कि शकुन उसी व्यस्तता और लगाव से अपना घर ठीक कर रही होगी। यदि उसका काम पूरा नहीं होगा तो वो कहेगा, जाओ तुम आराम करो, बहुत थक गई होगी सवेरे से, लाओ मैं जमा देता हूँ सारे बर्तन वर्तन। वो उसकी कॉपियाँ भी दिखवा देगा। वो ज़रूर विरोध करेगी, तुम भी तो ऑफिस से थक कर आए हो, मैं कर लूँगी, तुम आराम करो। आज वो शकुन को बहुत प्यार करेगा। उसकी अपनी ही दुर्बलता ने पता नहीं कैसे ये भ्रम उसके मन में पैदा कर दिया था कि उन दोनों के बीच में जैसे कोई है, पर कहीं कोई नहीं है। शकुन आज भी उसी की है, उतनी ही जितनी दो साल पहले थी। मैं कितना धीरे धीरे चल रहा हूँ, शकुन अकेले होगी, साइकिल न लाकर भूल ही की। उसने अपनी चाल बढ़ा दी। घर पहुंचा तो देखा खाने के बर्तन अभी तक टेबल पर ज्यों के त्यों पड़े थे। कॉपियों का बंडल भी दीवान के नीचे जैसा का तैसा बंधा पड़ा था। अंदर जाके देखा, शकुन पलंग पर लेटी हुई आलोक का नया उपन्यास पढ़ने में डूबी हुई है। आहट पाकर एकदम चौकसी उठी। कौन? मैं हूँ। ओ तुम, मैं तो डर गई थी। और किताब को तकिए के नीचे सरकाती हुई वो उठकर बैठ गई। तो ये थी मन्नू भंडारी जी की कहानी तीसरा आदमी।
साथ में आपसे एक अनुरोध भी है, अगर मेरे वीडियो पसंद आए तो उन्हें प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और लाइक और शेयर करिए। Thank you.